नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का एक और नए वीडियो में, मेरा नाम है प्रसोन अजरवाण आज मैं आपके लिए यह टॉपिक लेके आए हो, मेरी जिन्दगी से भी जुड़ा हुआ है और आपकी जिन्दगी से भी जुड़ा हुआ है आज मैं आपके समय लेके हैं How to save your salary या How to make the best of from your salary जब आप किस तरीके से अपनी salary का या आपकी income का फुलर utilization कर सकते हैं ये बात उनलों के लिए भी apply के वड़े जो business class में हैं और जो है salary class में उनके लिए भी बराबरी से apply के वड़े तो आज मैं आपसे कुछ 10 points ऐसे बात करूँगा अगर आप उसको follow करते हैं अपने जीवन में लाते हैं तो आप अपनी salary का भहुत बड़ा इससा save कर पाएंगे और आने वाले समय में जब आपको उसकी जरूत होगी पैसे की तो इस्तमाल कर पाएंगे मैं आपको 10 points बताऊँगा मैं बताऊँगा मैंने ऐसा क्यों सोचा और वो चीज मेरी खुद की यूज करी हुई है मैंने अपनी जिन्दिकियों से यूज किया है पहला point है consider your savings as your expenditure यानि आप जो पैसा save करना चाहते हैं उसको expenditure ही माने आप यह मानें कि आपकी savings है अगर आप माल में चलेंगे कि यह expenditure ही है जो मुझे हर मैने करना ही करना है तो आप अपनी salary का कुछ हिस्सा save जरूर करेंगे जो की आने माले वक्त में आपको फायदा ही देगा और आपके मजबूरी में या कभी कोई आपको अच्छी चीज़ खरीद नहीं है investment करना है तो वो आपके काम आएगा आपको कभी भी खर्चे ऐसा महसूस नहीं होगा लेकिन आपको हर महने उस savings के part को आपको खर्चे की तोर पर मानना है कि यह खर्च है और उसको एक अलग जगे जहां पर आप अच्छा investment option जो समझते हैं वहाँ पर आपको उसे invest कर देना है second option is think before you buy यानि आप जो भी खरीदारी करते हैं उसको खरीदने से पहले सोचें क्या वास्ते में आपको उसकी जरूत है जिस तरीके से आज आई फोन का में एकपिल लूँगा अप्ल का आई फोन हर एक साल एक नया नया version आता है और बहुत सारे लोग उसके हर एक version को खरीदना चाहते हैं बहुत सारे लोग उसके skipपी करते हैं बिझा तो ऐसा बहुत सारे लोग होगह जो हो हो जाता है कि आपको वही फोन लेना होता है कपड़े होते हैं बहुत सारी चीजे कार है बाइक है तमाम ऐसी चीजे जहां पर आप जो भी खर्चा करें उसको खर्च करने से पहले सोचे जरू कि वास्ता में इसकी जरूत है मुझे या नहीं है अपने डेली शॉपिंग में य यह सीजे ना करें आप पहले सोचें कि आपको खरीदना है कि नहीं खरीदना है तीसरा पॉइंट है स्टार्ट सेविंग अर्ली यानि अर्ली का मतलब है कि जितना जल्दी हो सके आप जैसे जॉब में आ रहा है बहुत सारे यंग लोग जॉब आरे मेरा बरदर भी अभी ज सेविंग्स को पहले निकाल दीजिए जहाब आपको सेविंग करनी वो अलग कर लिए उसके बचे ही आपको लगता है आपको रखना है इंटरटेन्मेंट के लिए रखना है आप इंटरटेन्मेंट के लिए रखना है आप इंटरटेन्मेंट के लिए रखना है चाहे से कप करते हैं आने वाले समय में आपको चल्दी सी शुरू करना पड़ेगा उसके बाद आता है चौथा पॉइंट जो बहुत ही जादा जरूरी है आज की डेट में जबकि डिजिटल इंडिया को फोकस कर रही है गवर्मेंट कार्ड पेमेंट के फोकस कर रही है आपको ध्यान झरूरी है तो इस तरीके डेट इंस्ट्ルमेंट आप सित्माल लाग है जितना पैसा के पास है उतना ही खड़ेWow जिन्स को अलग कर दें उसके बाद जो पैसा बच रहा है उसी में इसे खर्चा चलाए ट्रेडिक का यूज ना करें और फैसिलिटी का यूज ना करें जो भी अच्छे इन्वस्मेंट ऑप्शन है एक इसपे मैंने वीडियो बढ़ाया हुए उपर आई लिंक पे वह वीडियो आ रहा है, आप उसे पह ido जाकर आपने और पर वीडियो पार आपको बश्रेडर गारूं slightly कहां पर future liability अच्छी है यह सब चीज़ आप देखिए और उसके बाद वो पैसा आप लगाई है उसके च्छटा पॉइंट आता है avoid wastage for buying for luxury देखिए यह बहुत की बड़ा point है जब हम लोग एक middle class की problem है एक upper middle class की problem है कि वह बहुत जल्दी rich होना चाहता है बहुत जल्दी वह higher level पर जाना चाहता है ऐसा ना करें आप आपको अगर लगता है कि मुझे एक आज मैं मार्ती हेंड़ चला रहा हूं या अल्टो कार चला रहा हूं मुझे बहुत जल्दी फॉर्चुनर खरीदनी है 25 लखी घाली खरीदनी है तो ऐसा नहीं है कि मैं रात और रत खरीद सकता हूं मुझे पहले अपना income level बढ़ाना पड़ेगा इंकम के सोर्सिस बढ़ाने पड़ेगे ऐसा नहीं कि मैं इसी income group में फॉर्चुनर खरीद होंगा तो ultimately मेरे उपर responsibility बहुत होगी और मैं उसका bill payment नहीं कर पाऊंगा उसकी EOI payment नहीं कर पाऊंगा तो अपनी जो लगजरी को अगर आपको पूरा करना है उस लगजरी की definition जो इसके बाद आता है in case of future अगर आप पहले इंस्योर करें अपना future को इंस्योर करने का मतलब यह है बहुत सारे आप देखते होंगे सबसे बहले लोग LIC ले लेते हैं या कुछ अलग अलग policy मेरे लिए आपके लिए सबके लिए दिराय है कि LIC लेने से पहले यानि life insurance लेने से पहले आप medical policy ले medical policy आपको इंस्योर करता है काफी यादा जो problems होती है आपकी medical के खर्च होते हैं जो आपके running expenditure में problem create कर देते हैं आपके मंतली expenditure में problem create कर देते हैं उसको आप रातिमित्ता दे life insurance को आप secondary रखें यह आप बहुत सारे लोगों से सुनेंगे तो आपको यह मजा जाते हैं अच्छी बात है लेकिन आप मौत से पहले आप daily use expenditure के बारे में सोचिए कि आपका expenditure अगर बड़ा medical खर्च आ जाता है तो आप कैसे करेंगे वो running expenditure की परिशानी उसे आप कैसे निकलेंगे तो medical policy बढ़िया option है अगर आप उसे उमर में जल्दी ले रहेंगे तो आपको काफी फाइदा होता है काइसलेस आपका medical treatment हो जाता है काफी बड़े-बड़े expenditure उसमें covered हो जाते है फिर उसके बाद आपको लगता है कि आपको live insurance लेना चाहिए को आप ले सकते हो free हो अब आती है मुख्य बाद जो आपका आटमा पॉइंट है वो मैं अपने जीवन में हमेशा apply करता हूँ save at least 20 to 30 percent of your salary at least 20 to 30 percent of your salary take home salary take home salary यह बोला हूँ मैं क्यों आप अगर ती महने की salary बचाते हो नहीं 30 30 30 यारी ती महने आपने 90 percent एक तरीके salary बचा लिए अगर आप ती महने की salary 30 percent अगर आप saving करते हो approximately तो आप एक महना free up का हो गया अगर माली आपकी job छूट जाती है या कोई problem हो जाती है तो हर तीन महने पर आपको एक महने की saving करी हुए है आप अपना एक महने का खर्चा उससे चला सकते हो ठीके अगर आपने 30 percent की saving करी है या आपका 70 percent रुपया खर्च किया है यानि at least जो आप saving कर रहे हो उसमें भी अगर मैं बात करो हर तीन महने काम करने पर आपको एक महने का मुफ्त में आप जी सकते हो आपका खर्चा आप खुद उठा सकते हो इनकेस अगर आपकी job जाती है या कोई problem आती है तो आपके कुछ savings रहेगी यह rule आप हमेशा लेके चले इसके वाद आता 9th point change your habits if you are shopping freak मतलब आप market में गए आज मैं घर से बाहर निकला हूँ आज मेरा मन नहीं गरा है और वह मेरे बाहर खा लिया या group में घर में खा सकते हैं आप group में खा सकते हैं आप मतलब आप थोड़ा market में जाके analyze करके आप देखिए कि अगर आप घर में खाना खाएंगी तो आपके लिए health के आप साथ में खाना खाएंगी पूरा family साथ में खाना खाएगा तो आपका खर्चा भी बचेगा लिए बहुत सारे लोग होते हैं यूँ हफते में तीन दिन चार दिन पास दिन तक बाहर खाते हैं जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए आपकी health के लिए issues create करेगा साथ में expenditure भी आ आपको कंट्रोल करना है दसमा पॉइंट यू है वो हम सब के लिए applicable है मेरे लिए applicable है आपके लिए सेविंग्स से ज्यादा वो हर जिंदगी के हर चीज में चाहाँ आपको पढ़ाई करनी हो चाहाँ आपको growth करनी हो किसी भी चीज में हो वो है dedication वो है acceptance कि आपको ये चीज क करना है कैसे plan करना है किस तरीके से करना है वो फूरी plan करें उसके छोटे छोटे चाहण है हो सकता है किसी मैं दस% करता है और किसी मैं आप 40% करता हैं तो average आउटो के वो 20% salary अपी से हो जाएगी तो उस तरीके से प्लान करें छोटे-छोटे step दाए dedication ले कि मुझे हाँ करना ही करना है मुझे एक बड़ा घर लेना है मुझे एक बड़ी काड़ी लेनी है लेकर मैं काड़ी लूँगा तो loan से नहीं लूँगा मैं खुद के पैसे से लूँगा तो इस तरीके की dedication आप हमेशा दिखाएं और savings को जरू करें dedication करें छोटे-छोटे step लें यह दसो point आप अपनी जीवन अपलाई करें यह आपको support करेगा आपके जीवन में support करेगा share करें अपने दोस्तों के साथ सभी relatives के साथ उनको भी यह मदद मिलनी चाहिए कि उनका हग बनता है और subscribe जरू करने pocket money यह आप ही का channel है मैं आपके एडिया ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ साथ मैं वह vlogs भी लाता हूँ अगर आप वह vlog देखना चाहते है तो मेरे channel के जरूर जाए subscribe जरूर करने channel को और याद रखे always respect your nation follow your heart जय हिंद वंदे मात्र